हेलो दोस्तों, Sociology Classes में आप सबका स्वागत है। सोशियोलॉजिकल थिंकर्स के इस सीरीज़ में आज हम डिस्कस करने वाले हैं Harold Garfinkel के बारे में। गार, Harold Garfinkel, जिन्हें हम फादर ऑफ Ethnomethodology भी कहते हैं, ये हमारे सोशियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्होंने Ethnomethodology का जो पर्सपेक्टिव है ये दिया था और ये हमारे सोशियोलॉजी को बहुत आगे ले जाता है। हमें इंडिविजुअल को समझने में उसका जो कॉमन सेंस रियलिटी है, कॉमन प्रैक्टिसेस है, ये सारे चीज़ें समझने में हमें Ethnomethodology बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो आज के क्लास में हम कौन सी कौन सी कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करने वाले हैं पहले वो देख लेते हैं। हम यहाँ पर पहले देखेंगे कि ये Ethnomethodology होता क्या है, Harold Garfinkel ने Ethnomethodology के बारे में क्या क्या कहा था। फिर देखेंगे उनका cultural dope का कॉन्सेप्ट। उन्होंने कहा था कि लोग जो है वो एक पपेट की तरह है, वो कल्चर के साथ बंधे हुए हैं, वो कल, कल्चर के साथ ही चलते हैं। इस cultural dope का कॉन्सेप्ट को भी हम जानेंगे। फिर देखेंगे इंडेक्सिकलिटी के बारे में, अकाउंट्स के बारे में, ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट और Conversational analysis के बारे में। इसके अलावा भी उनका बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जो हम क्लास में देखेंगे। मैं कोशिश कर रहा हूं कि आप लोगों को जो भी थिंकर है, हर थिंकर का ज़्यादातर जो कॉन्सेप्ट है, कंफ्यूजिंग जो कॉन्सेप्ट है, सारे का नोट भी अच्छी तरीके से बना के दे दूं, ताकि आप लोगों को चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से समझ में आए और जब आप लोग नोट तैयार करो तो आप लोगों को चीज़ें समझने में भी आसानी हो। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. इस चैनल पे आपको सोशियोलॉजी रिलेटेड सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट है, आप लोग प्लेलिस्ट से चीज़ें बहुत आसानी से ढूंढ सकते हो। यहाँ पर इस चैनल से आप लोगों को IGNOU का MA sociology के एग्ज़ाम में, इसके साथ साथ नेट स्लेट सीयूईटी सारे एग्ज़ाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो चलिए आज का क्लास हम शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं कि Harold Garfinkel का मेजर कॉन्सेप्ट्स क्या क्या है। Harold Garfinkel एक अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट थे जिनका जन्म 1917 पे हुआ था और उनका देहांत 2011 पे हुआ था। इस वजह से हम देख सकते हैं कि इनका लाइफ स्पान बहुत बड़ा था, वो बहुत सालों तक जिए और इन्होंने बहुत सारे ऐसे थ्योरीज डेवलप की थी, इन्होंने बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट दिए हैं जो हमारे सोशियोलॉजी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
हम आज इस जगह पर Harold Garfinkel का मेजर कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे। अब मेजर कॉन्सेप्ट्स का मीनिंग क्या होता है? मेजर कॉन्सेप्ट्स यानी जो सारे थ्योरीज या फिर जो सारे वर्ड्स Harold Garfinkel ने दिए हैं, ये सारे चीज़ें बेसिकली उनके कीवर्ड्स है। यानी कि हमें हम जब भी एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आंसर करेंगे तो ये सारे कीवर्ड्स हमें पूछे जाते हैं कि ये कीवर्ड्स किसने दिए हैं, ये टर्म किसने ओरिजिन किया था, इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है। इस वजह से यहाँ पर मैंने मेजर कॉन्सेप्ट्स का एक आप लोगों को लिस्ट दे दिया है ताकि आप लोग जब भी एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आंसर करो तो आपको चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से समझ में आए। यहाँ पर देखते हैं कि उनका मेजर कॉन्सेप्ट्स क्या क्या है। उनको हम फादर ऑफ Ethnomethodology कहते हैं, यानी कि Ethnomethodology का डेवलपमेंट Harold Garfinkel ने किया है। उन्होंने Glossing के बारे में बात की है, कल्चरल या फिर judgemental dope, conversational analysis, accounting, reflexivity, indexicality, practical reasoning, breaching experiment. इसके साथ साथ उन्होंने और भी थ्योरीज है जो दी है। शॉप फ्लोर प्रॉब्लम के बारे में उन्होंने स्टडी की थी, उन्होंने सर्विस लाइंस को भी डिस्कस किया था, एटसेट्रा प्रिंसिपल प्रिंसिपल्स के बारे में भी बात की थी। उनका एक बहुत ही फेमस ऐसे था जो है Color Trouble. ये हमारे एथनोमेथोडोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट था कि हम किस तरीके से लोगों का रियलिटी को समझ पाते हैं। ये Color Trouble बहुत ही एक इंपॉर्टेंट ऐसे है जो क्वेश्चन में पूछा जाता है। उन्होंने कहा था कि social facts accomplished by members, यानी कि सोशल फैक्ट जो होता है वो मेंबर्स के द्वारा ही तैयार की जाती है। यहाँ पर उन्होंने इमाइल डुरखेम का जो सोशल फैक्ट का कॉन्सेप्ट है इसको क्रिटिसाइज किया था। उन्होंने Documentary Method का यूज करते हुए Ethnomethodology को डेवलप किया था। उन्होंने कहा था ethno methods are reflexively accountable. ये जो पॉइंट्स है ये सारे ज़्यादातर पॉइंट्स हम आगे क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। अब देखते हैं Harold Garfinkel का इंपॉर्टेंट बुक्स। उन्होंने बहुत सारे बुक्स लिखी है, लेकिन इनमें से हमारे लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है स्टडीज इन Ethnomethodology. ये जो बुक है ये बुक बार बार पूछा जाता है। Ethnomethodology जो टर्म है ये हम Harold Garfinkel से ही Garfinkel से ही रिलेट करते हैं। इस वजह से ज़्यादातर अगर आप UGC NET का क्वेश्चन पेपर आंसर कर रहे हो तो यहाँ पर Ethnomethodology का जो भी क्वेश्चन आता है ज़्यादातर आप इसका आंसर Harold Garfinkel ही होता है। और ये जो बुक है ये भी बहुत बार पूछा जाता है। इसके अलावा भी उनके बहुत सारे बुक्स हैं, जैसे studies in routine grounds of everyday activity, फिर the routine grounds of social action, जहां पर उन्होंने सोशल एक्शन किस तरीके से होता है उसके बारे में भी डिस्कस की है। इसके अलावा भी बहुत सारे बुक है, आप लोग इस बुक को थोड़ा देख लेना।
अब देखते हैं Ethnomethodology. Ethnomethodology एग्जैक्टली है क्या? हम बहुत बार ऐसा होता है कि हम बहुत सारे लोगों को स्टडी करते हैं, बहुत सारे चैनल्स देखते हैं यूट्यूब पे या फिर बहुत सारे बुक को रेफर करते हैं, लेकिन Ethnomethodology का कोई परफेक्ट डेफिनेशन नहीं मिल पाता या फिर हमें समझने में मुश्किल होती है कि ये फेनोमेनोलॉजी से किस तरीके से अलग है। अगर हम फेनोमेनोलॉजी की बात करें तो यहाँ पर हम फेनोमेना को स्टडी करते हैं, यहाँ पर लोगों के एक्सपीरियंस को स्टडी करते हैं। लेकिन हम जब Ethnomethodology की बात करते हैं, ये दो वर्ड से बनता है, एथनो और मेथोडोलॉजी। एथनो यानी कि पीपल और मेथोडोलॉजी यानी कि मेथड्स। यहाँ पर पीपल की मेथड की बात की जाती है, यानी कि जो लोग हैं <clears throat> उनके रियलिटी के बारे में बात की जाती है। यहाँ पर practical action, practical reasoning, common sense reality की बात की जाती है। इस वजह से हम अगर Ethnomethodology को डिफाइन करने की कोशिश करें, ethnomethodology is considered to be a study of common and everyday methods of practical action and practical reasoning. यानी कि हमारा डे टू डे लाइफ में हम किस तरीके से लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, हम कॉमनली किस तरीके से एक्शन करते हैं या फिर हमारा रीजनिंग किस तरीके से यूज़ करते हैं, ये सारे चीज़ें हम Ethnomethodology में <clears throat> बात करते हैं। यहाँ पर ये जो Ethnomethodology है ये हमारा everyday taken for granted reality के बारे में बात करता है, यानी कि जो सारे चीज़ें हम नॉर्मली सोचते भी नहीं हैं, ये सारे उस सारे चीज़ों को स्टडी करने की कोशिश करते हैं। जैसे हम लोगों के साथ शेक हैंड करते हैं, इसको भी वो स्टडी करेगा क्योंकि ये हमारा एवरीडे रियलिटी है। एवरीडे हम इसी तरीके से काम करते हैं। यहाँ पर हमारे कॉमन सेंस रियलिटी के बारे में स्टडी किया जाता है। अगर इसकी मेथोडोलॉजी की बात करें, ये नाम मैक्रो है, it is neither macro nor micro, artful practices of both, certainly not macro. यानी कि ये जो मेथोडोलॉजी है Ethnomethodology, ये मैक्रो भी नहीं है और माइक्रो भी नहीं है। माइक्रो यानी कि जब हम चीज़ों को लोगों के हिसाब से समझते हैं, यानी कि एक एक इंसान पर्टिकुलर इंसान के हिसाब से समझते हैं। जैसे अगर हम सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म में ज़्यादातर हम लोगों के बारे में स्टडी करते हैं, लेकिन इस तरीके का माइक्रो भी कॉन्सेप्ट नहीं है। और मैक्रो यानी कि पूरे सोशल स्ट्रक्चर को हम स्टडी नहीं करते हैं। यहाँ पर हम बेसिकली ग्रुप को स्टडी करते हैं। एथनो यानी कि पीपल, लोग, इसको हम एथनिसिटी भी कह सकते हैं। एक ग्रुप को हम बेसिकली स्टडी करते हैं। इस वजह से Ethnomethodology जो है ये मैक्रो भी नहीं है, ये माइक्रो भी नहीं है।
लेकिन ये जो है ये आर्टफुल प्रैक्टिसेस ऑफ बोथ, यानी कि ये मैक्रो माइक्रो का कॉम्बिनेशन है। यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों को याद रखना होगा, it is not certainly macro, यानी कि ये कभी भी मैक्रो मेथोडोलॉजी हो ही नहीं सकता। ये मैक्रो और माइक्रो के बीच में है, लेकिन माइक्रो के आसपास है, क्योंकि हम माइक्रो में क्या करते हैं, एक इंडिविजुअल को स्टडी करते हैं, इंडिविजुअल किस तरीके से सोचता है इसको स्टडी करते हैं। लेकिन हम Ethnomethodology में एक ग्रुप को स्टडी करते हैं, इस वजह से ये माइक्रो के आसपास होता है, लेकिन मैक्रो ये कभी भी नहीं बन सकता। ये जो Ethnomethodology का पर्सपेक्टिव है ये डेवलप किया था Harold Garfinkel ने, और ये Ethnomethodology 1940s में डेवलप हुआ था। ये जो ईयर है ये भी आप लोगों को देखना होगा क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है। Harold Garfinkel ने इमाइल डुरखेम को भी क्रिटिसाइज किया था। इमाइल डुरखेम का जो कॉन्सेप्ट है सोशल फैक्ट का, इसको उन्होंने क्रिटिसाइज करते हुए कहा था कि इमाइल डुरखेम ने सोशल फैक्ट को हर एक इंसान के हिसाब से देखा है, लेकिन हमारा जो सोशल फैक्ट है ये बेसिकली हमारे मेंबर्स के द्वारा ही बनाई जाती है, किया जाता है। इस वजह से हमें चीज़ों को इस तरीके से स्टडी करना है। लेकिन इमाइल डुरखाइम ने इसको पूरे सोसाइटी के हिसाब से स्टडी की थी कि सोशल जो फैक्ट है ये हमारे पूरा सोसाइटी के लिए एप्लीकेबल है, लेकिन Garfinkel ने ऐसा नहीं कहा था। Garfinkel हमारे सोशल वर्ल्ड को डायरेक्टली स्टडी करने की कोशिश कर रहे थे, यानी कि बाकी सारे जो लोग हैं वो पूरी सोसाइटी को तो स्टडी कर रहे थे, लेकिन वहाँ पर साइंटिफिकली चीज़ों को स्टडी किया जाता था। अगर हम पॉजिटिविज्म की बात करें, पॉजिटिविज्म में चीज़ों को साइंटिफिकली उसको तोड़ मरोड़ के चीज़ों को समझाने की बात की जा रही थी, लेकिन Garfinkel का जो Ethnomethodology है यहाँ पर सोशल वर्ल्ड को डायरेक्टली स्टडी करने की बात की जा रही थी। यहाँ पर लोगों का कॉमन सेंस रियलिटी को स्टडी किया जा रहा था। यहाँ पर वो डीपली क्या सोच रहे हैं इसको स्टडी नहीं किया जा रहा था। यहाँ पर लोगों का कॉमन सेंस को स्टडी करने की बात की जा रही थी। यहाँ पर लोगों की प्रैक्टिकल रीजनिंग की बात की जा रही थी कि लोग प्रैक्टिकली किस तरीके से सोचते हैं। यहाँ पर लोग रैशनल होके किस तरीके से, यानी कि साइंटिफिक होके किस तरीके से सोचते हैं, इसके बारे में बात नहीं की जा रही थी। यहाँ पर लोगों की प्रैक्टिकल रीजनिंग की बात की जा रही थी, यानी कि वो लोग डे टू डे लाइफ में किस तरीके के रीजनिंग यूज करते हैं। अब देखते हैं cultural dope.
Harold Garfinkel ने cultural dope को स्टडी किया था। अब ये डोप क्या है? डोप बेसिकली पापेट है। पापेट यानी कि कठपुतली। हम जब भी जो भी लोग थ्योरीज तैयार करते हैं हमारा सोशियोलॉजी में लोगों को स्टडी करते हैं, वो लोग किस तरीके से लोगों को स्टडी करने की कोशिश करते हैं, वो सारे लोग इस तरीके से लोगों को दिखाते हैं कि लोग कल्चर से बंधे हुए हैं, यानी कि लोग कल्चर के पपेट है। कल्चर जिस तरीके से लोगों को चलाएगा, लोग उसी तरीके से ही हमारे सोसाइटी को देखेंगे, उसी तरीके से अपना डेवलपमेंट करेंगे। लेकिन Harold Garfinkel ने कहा था कि सोसाइटी एग्जैक्टली इसी तरीके से नहीं चलता है। सोसाइटी को स्टेबल रहने के लिए हमें <clears throat> culture को तो मानना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे चीज़ें हैं, बहुत सारे ऑल्टरनेटिव एक्शन है जो हम करते हैं, जिसके वजह से हमारा सोसाइटी में बदलाव आता है। यहाँ पर जो कॉमन कल्चर है वो हमारे एक्शन के लिए काम करते हैं, लेकिन फिर भी सोसाइटी में कुछ चीज़ें हैं जो चेंज होती रहती है। लोग पपेट है लेकिन उतने हद तक नहीं है जैसे सोशियोलॉजिस्ट डिस्क्राइब करते हैं। अगर ऐसा होता तो हमारा सोसाइटी कभी भी चेंज नहीं होता, हमारा सोसाइटी कल्चर जिस तरीके से चाह रहा है उसी तरीके से होता। आज जिस तरीके से बदलाव हम सोसाइटी में देखते हैं, जैसे रेस के बेसिस पे लोगों को अलग करना हम छोड़ दिए हैं, लोगों को कास्ट क्या है ये हम आजकल नहीं पूछते हैं, इसी तरीके से सोसाइटी में कल्चर में चेंज आता जा रहा है। अगर लोग कल्चरल डोप होते तो शायद इस तरीके का बदलाव नहीं आया होता। फिर उनका कॉन्सेप्ट है इंडेक्सिकलिटी। इंडेक्सिकलिटी बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें समझना होता है। Indexicality means that there is a particular code, grammar और vocabulary used among people in a given region. यानी कि लोग अपने टाइम के हिसाब से अगर एक दूसरे के साथ बातचीत कर रहे हैं तो वो कुछ कोड यूज़ करेंगे, कुछ ग्रामर, कुछ वोकाबुलरी हम यूज़ करते हैं। जब भी किसी के साथ बात करते हैं या फिर इंटरेक्ट करते हैं तब हम कुछ ना कुछ ऐसे स्पेशल चीज़ें यूज़ करते हैं हमारा सिचुएशन के हिसाब से। हम डिक्शनरी के मीनिंग के हिसाब से चीज़ों को यूज़ नहीं करते हैं। इसके अलावा भी हमारा प्रैक्टिकल सिचुएशन में हम चीज़ों को अलग तरीके का तरीके से रिलेट करने की कोशिश करते हैं। इसको ही इंडेक्सिकलिटी कहा जाता है। यानी कि अगर आप किसी भी इंसान से इंसान के ऊपर हाथ उठाने की बात करो, यानी कि आप अपना हाथ आगे ले जाओ, तो यहाँ पर दो तरीके का मीनिंग बनता है। एक होता है आप उसको मारोगे, या फिर दूसरा होता है आप शेक हैंड करने के लिए उसके सामने हाथ बढ़ाए हो। लेकिन ये वो इंसान आपको देख के ही समझ जाएगा कि आप क्या करने वाले हो, आप शेक हैंड करोगे कि आप उसको मारोगे। यही होता है हमारा इंडेक्सिकलिटी। यहाँ पर हमारा जो लैंग्वेज है और ऑर्डिनरी टॉकिंग का सिस्टम है, ये सारे चीज़ों को डिस्क्राइब किया जाता है, ये ये सारे चीज़ों को पॉइंट आउट किया जाता है। Harold Garfinkel ने कहा था कि इंडेक्सिकल एक्सप्रेशंस जो है ये हमारे Ethnomethodology के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखते हैं अकाउंट्स का कॉन्सेप्ट। ये अकाउंट्स को हम अकाउंटिंग भी कह सकते हैं। अब ये अकाउंट क्या है, हमारा Ethnomethodology जो है यहाँ पर अकाउंट का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। Ethno methods are reflexively accountable, यानी कि जो हमारा एथनो मेथड है वो एक रिफ्लेक्सिव अकाउंटेबल है। अब ये अकाउंट क्या है? Accounts are the ways in which actors explains, describe, criticize and idealize specific situation. यानी कि अगर किसी भी एक इंसान के सामने एक सिचुएशन आए तो उसको किस तरीके से डिस्क्राइब करेगा, उस सिचुएशन को किस तरीके से आइडियलाइज करेगा, उसको ही कहा जाता है अकाउंट। जैसे अगर कोई भी इंसान के सामने अचानक से कोई सेलिब्रिटी आ जाए, जैसे सचिन तेंदुलकर आ जाए, तो वो किस तरीके से रिएक्ट करेगा वो उस सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। अगर किसी भी एक इंसान के सामने कोई खूनी आ जाए या फिर कोई चोर आ जाए तो वो किस तरीके से अपना जो एक्सप्रेशन है एक्सप्रेशन देगा, ये दोनों चीज़ें अलग होंगी। अगर सेलिब्रिटी आए तो एक तरीके का खुशी का एक्सप्रेशन होगा, अगर कोई मर्डरर आए तो उसके सामने उसका दूसरी तरीके का एक्शन होगा। यानी कि हमारा जो एक्शन है ये अकाउंटेबल है, हम हिसाब करके चीज़ों को समझते हैं। हमारा जो भी सिचुएशन है उस सिचुएशन में आप हम अपना दिमाग में हिसाब कर लेते हैं, यानी कि हम एक अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं। हम पहले हिसाब कर लेते हैं कि किस तरीके से हमें एक्ट करना है। ये जो अकाउंट है, accounting is the process by which people offer accounts in order to make sense of the world. यानी कि उसका जो भी वर्ल्ड है उसको समझने के लिए उसे अकाउंटिंग का यूज़ करना पड़ता है। उसका जो सोसाइटी है इसके रिलेवेंस को समझने के लिए, उसके एक्सप्रेशन को समझने के लिए और उसके सोसाइटी के समझने के लिए उसे अकाउंटिंग का यूज़ करना पड़ता है। अकाउंट यानी कि हम किस तरीके से सोसाइटी में स्पेसिफिक सिचुएशन में अपने आप को एक्सप्लेन करते हैं, डिस्क्राइब करते हैं, आइडियलाइज करते हैं या फिर क्रिटिसाइज करते हैं। अब यहाँ पर देखते हैं Documentary Method के बारे में। Harold Garfinkel ने Documentary Method के बारे में बात की थी। उन्होंने कहा था कि हम Ethnomethodology में बेसिकली डॉक्यूमेंट्री मेथड को यूज करते हैं।
Documentary method consist of treating an actual appearance as the document of and as pointing to as standing on behalf of of a presupposed underlying pattern. अब ये डॉक्यूमेंट्री मेथड बेसिकली है क्या? डॉक्यूमेंट्री मेथड एक ऐसा चीज़ है जहाँ पर हम लोगों लोग किस तरीके से है, हम एक डॉक्यूमेंट हमारे दिमाग में रखते हैं। यहाँ पर लिखने को नहीं बोला जा रहा है, यहाँ पर हमारे दिमाग में एक स्क्रैच तैयार होगा, हम एक पॉइंट तैयार करेंगे हमारे दिमाग में कि हमारे जो भी चीज़ें हैं वो उसको हम किस तरीके से ट्रीट ट्रीट करेंगे या फिर हम किस तरीके से अपेयर करेंगे, इस सारे चीज़ों के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री मेथड होता है। ये जो डॉक्यूमेंट्री मेथड है इसके द्वारा हम एक पैटर्न को सिलेक्ट करते हैं, हम किसी भी सब्जेक्ट के हिसाब से किस तरीके से रेस्पॉन्स करेंगे या फिर कोई भी अगर हमारा पास पैटर्न हो उसको उस सिचुएशन में किस तरीके से हैंडल करेंगे, ये सारे चीज़ें हम डॉक्यूमेंट्री मेथड के द्वारा ही समझते हैं। यानी कि हमारे दिमाग में एक डॉक्यूमेंट होता है, मतलब कोई भी चीज़ का कुछ फीचर्स होते हैं उसके द्वारा ही हम किसी पैटर्न को समझ पाते हैं। जैसे अगर अचानक से हमारे सामने एक गाड़ी आ जाए तो हमारे दिमाग में क्या आएगा कि उस गाड़ी से कौन उतरेगा, इसका एक लिस्ट होगा। अगर हम किसी रोड पे खड़े हैं तो कोई भी गाड़ी आई तो हमारे लिए इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होगा, लेकिन अगर कोई गाड़ी आपके घर के पास आकर रुकी तब आपके दिमाग में स्ट्राइक होगा कि इससे कौन निकल के आ सकता है। यही हमारा एक स्केच होता है, यही है हमारा डॉक्यूमेंट्री मेथड कि हमारे सिचुएशन के हिसाब से हमारा दिमाग किस तरीके से रिएक्ट करता है, किस तरीके से पैटर्न्स को समझ पाता है। फिर देखते हैं हमारा ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट। ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट जो है ये Ethnomethodology में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट में हम हमारे जो day to day life common sense reality है इसको चैलेंज करने की कोशिश करते हैं, यानी कि हम यहाँ पर बदलाव की कोशिश करते हैं। जैसे अगर आपके आप किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हो, अगर आप देखोगे कि किसी क्लास में सारे बच्चे एक दूसरे के साथ बात कर रहे हैं, घूम रहे हैं, तब आप समझ जाओगे कि उस क्लास में कोई टीचर नहीं है। लेकिन अगर आप कोई क्लास में ऐसे देखो कि सारे बच्चे डिसिप्लिन्ड होके बैठे हैं तो आपको आपके दिमाग में ये सोचना आएगा कि शायद उस क्लास में टीचर है। यानी कि हमारा डे टू डे लाइफ जो है ये हमारे कॉमन सेंस से चलता है, हम ये सारे चीज़ों के बारे में सोचते रहते हैं। लेकिन एथनोमेथोडोलॉजिस्ट जो Harold Garfinkel ने कहा था कि हम ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट के द्वारा हम सोसाइटी को समझने की कोशिश कर सकते हैं। हम सोसाइटी का जो ऑर्डर हो उसको थोड़ा स्लाइटली चेंज करके चीज़ों को समझने की कोशिश कर सकते हैं। जैसे अगर हम रोज़ डे टू डे लाइफ में सुबह उठकर पहले जॉगिंग पे जा रहा है अगर कोई इंसान, अगर उसका जॉगिंग को अचानक से बंद कर दिया गया तो वो किस तरीके से रिएक्ट करेगा, इसको कहा जाएगा ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट, यानी कि सोसाइटी में कुछ बदलाव लाना। और इस ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट के द्वारा ही हम समझ सकेंगे कि वो इंसान जो डेली जॉगिंग कर रहा था उससे उसको क्या फ़ायदा हो रहा था, वो किस तरीके से सोच रहा था। हमारा जो सोशल रियलिटी है, हमारा जो सोशल फैक्ट है, ये क्रिएट किया जाता है। यहाँ पर जो चीज़ें हैं हमारे सोशल वर्ल्ड में, ये सारे चीज़ें बेसिकली रिफ्लेक्सिव है। हम रिफ्लेक्सिविटी के द्वारा ही हमारा जो सिचुएशन है उसके साथ एडजस्टमेंट कर पाते हैं। जैसे अगर कि, किसी को हम जॉगिंग से रोक दे तो वो क्या करेगा, घर में बैठ के रहेगा, लेकिन उसका जो नॉर्मल डेली रूटीन था वो तो चेंज हो गया है, लेकिन फिर भी वो उसके साथ एडजस्ट करने की कोशिश करेगा। उसको ही कहा जाएगा रिफ्लेक्सिविटी। यानी कि हमारा जो डे टू डे लाइफ है उसके साथ भी अगर हमारे कुछ चेंजेस आ जाए तब भी हम उसके साथ <coughs> कोप अप कर सकते हैं, हम रिफ्लेक्सिव रहते हैं, हमारा एक्शन जो है वो भी रिफ्लेक्सिव होते हैं। यहाँ पर ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट को समझाने के लिए Harold Garfinkel ने एक बात की थी। उन्होंने एजेस बोल के एक इंसान थे जिनका केस स्टडी किया था। एजेंस जो पहले जन्म जब हुआ था वो एक मेल पर्सन था, लेकिन धीरे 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 जब वो 16 साल का हुआ तो उसने घर छोड़कर अपने आप को एक महिला की तरह बनाने की कोशिश की थी। यानी कि वो अपने आप में सारे फीमेल के कैरेक्टरिस्टिक्स को एडॉप्ट करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जब वो धीरे धीरे ये कोशिश कर रहा था उसमें वो सक्सेसफुल भी हो गया था। यानी कि उसका जो वॉइस है वो भी फीमेल की तरह बन गया था, उसका जो रहन सहन है, चाल है वो भी, उसका जो फेस कटिंग है, ये सारी चीज़ें उसने चेंज कर दी थी। उसने पूरी की पूरी तरीके से, पहले तो वो मेल था लेकिन वो बाद में पूरी की पूरी तरीके से फीमेल बनने की कोशिश कर रहा था। उसने डॉक्टर्स के साथ भी बात की थी कि उनके उसका जेनिटल को चेंज करते हुए फीमेल का जेनिटल यूज़ करने के लिए। यानी कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि जो इंसान है वो अपने आप को, मेल जो था वो अपने आप को पूरी तरीके से फीमेल में एडॉप्ट कर पा रहा है। यानी कि हमारा सोसाइटी का जो नॉर्मल तौर तरीका है उसको वो छोड़ के छोड़ते हुए भी फीमेल में कन्वर्ट हो सका है। इसको ही हम बेसिकली कहते हैं ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट, जहां पर हम सोसाइटी के नॉर्मल कोड कॉन्डक्ट को ब्रीच करते हैं, यानी कि तोड़कर बाहर जाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जो एजेंट्स थे वो सारे चीज़ों को करने में सक्षम हुए थे और वो सोसाइटी के साथ एडजस्ट करने में भी बहुत आसानी से एडजस्ट कर पाया और इसी चीज़ को हम रिफ्लेक्सिविटी कहते हैं, यानी कि हम जब एडजस्ट कर पाते हैं उसी चीज़ को रिफ्लेक्सिविटी कहते हैं। यहाँ पर जो केस ऑफ एजेंट्स है इसके रिगार्डिंग भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये केस ऑफ एजेंट्स किसके रिलेटेड है और इसको किसने किया था। इसको Harold Garfinkel ने इस केस स्टडी को स्टडी किया था। अब देखते हैं Harold Garfinkel का एक और इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है कॉन्वर्सेशनल एनालिसिस। कॉन्वर्सेशनल एनालिसिस यानी कि हमारा जो डे टू डे लाइफ में हम जो कॉन्वर्सेशन करते हैं, लोगों के साथ बातचीत करते हैं, इसको ही कॉन्वर्सेशन कहा जाता है। और इसको एनालाइज करते हुए उन्हें उन्होंने Ethnomethodology को और ज़्यादा डेवलप किया था। उन्होंने लोग किस तरीके से बातचीत करते हैं उसके पैटर्न को एनालाइज करने की बात की थी। उन्होंने कंटेंट के बारे में कुछ नहीं कहा था कि हम कंटेंट को स्टडी नहीं करेंगे, यानी कि क्या बात हो रही है उसको स्टडी नहीं करेंगे। वो जो लोग हैं वो एक दूसरे के साथ किस तरीके से बात कर रहे हैं, उसका पैटर्न क्या है, उसको एनालाइज करने की उन्होंने बात की थी। हम यही एनालाइज लोगों के जो कॉन्वर्सेशन है इसको एनालाइज करते हुए ही उसका जो फंडामेंटल स्ट्रक्चर है उसको समझ सकते हैं। यहाँ पर कॉन्वर्सेशनल एनालिसिस्ट जो होते हैं वो रिलेशनशिप देखते हैं कि लोग किस तरीके से चीज़ों को प्रोनाउंस कर रहे हैं, लोग किस तरीके से वर्ड्स को आटर कर रहे हैं, और यहाँ पर स्पीकर और जो हियरर है इसके रिलेशनशिप के बारे में इतना ज़्यादा बातचीत नहीं की जाएगी। यहाँ पर उनका वर्डिंग किस तरीके से है इसके ऊपर ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाएगा। अब यही कॉन्वर्सेशनल एनालिसिस के रिगार्डिंग एक कॉन्सेप्ट आता है जिसको हम कहते हैं Glossing. Glossing यानी कि जो भी लोग बातचीत कर रहे हैं, कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं, उनसे हम इंपॉर्टेंट पार्ट्स को निकालते हुए चीज़ों को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। इसको ही Glossing कहा जाता है। यानी कि जो भी कॉन्वर्सेशनल एनालिस्ट है वो लोग कॉन्वर्सेशन से कुछ चीज़ें सिलेक्ट करते हैं, जो कुछ फोकस चीज़ें सिलेक्ट करते हुए उन चीज़ों को स्टडी करके समझने की कोशिश करते हैं कि वो जो लोग हैं वो किस बारे में बातचीत कर रहे हैं, उनका बातचीत का पैटर्न क्या है। इसको ही बेसिकली Glossing कहा जाता है। Harold Garfinkel ने और बहुत सारे कॉन्सेप्ट के बारे में भी बात की थी। उन्होंने सर्विस लाइंस के बारे में बात की थी, क्यूज के बारे में बात की थी और एटसेट्रा प्रिंसिपल के बारे में भी बात की थी। ये जो सर्विस लाइन है, सर्विस लाइन यानी कि हम किस लाइन पे खड़े होंगे। हम डे टू डे लाइफ में बहुत सारे जगहों पर खड़े होते हैं, इसका कुछ ना कुछ मीनिंग होता है। जैसे अगर हम बैंक में जाते हैं, ज़्यादातर अगर स्टेट बैंक में आप लोग जाओगे तो वहाँ पर खड़ा रहना पड़ता है लाइन में।
ये जो लाइंस है ये हमारे डे टू डे एक्टिविटीज़ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। हमें पहले से पता चलता है कि हमें कौन सी जगह पर जाकर लाइन में खड़ा होना है और कौन सी जगह पर लाइन में खड़ा नहीं होना है। इसको ही उन्होंने कहा था कि सर्विस लाइंस, किसी भी सर्विस लेने के लिए, प्रोवाइड करने के लिए हमें लाइन में खड़ा हुआ होना पड़ता है। यहाँ पर इसके रिलेटेड उन्होंने क्यूज का कॉन्सेप्ट दिया था, यानी कि हमारा जो लाइन है ये हमारे डेली रूटीन होता है, ये हमारे अंदर इंटरनल हो जाता है हमारा सोसाइटी के तौर तरीकों के द्वारा, यानी कि हम लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हुए सोशलाइजेशन के द्वारा हम क्यूज में खड़े होना सीख जाते हैं। ये हमारा हिडन सोशल नॉर्म बन जाता है। हमारा जो सोसाइटी का जो हिडन नॉर्म्स है इसको भी हम धीरे धीरे समझ पाते हैं। जैसे अगर आप किसी जगह पर एडमिशन लेने के लिए गए हो तो आप लोग क्यू में खड़े होगे, एयरपोर्ट में जब होगे तब भी क्यू में खड़े होगे। आप लोग पहले से देख के ही समझ जाओगे कि आपको कहाँ पर खड़ा होना है और कहाँ पर नहीं। यही कॉन्सेप्ट को उन्होंने Ethnomethodology में भी यूज़ किया था। उन्होंने और एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो एटसेट्रा प्रिंसिपल, इसके बारे में भी बात की थी। एटसेट्रा यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम हमारे सोसाइटी में, हमारे प्रैक्टिकल सिचुएशन में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसे हम जनरल प्रिंसिपल्स के द्वारा स्टडी नहीं कर सकते, इसको कहा जाता है एटसेट्रा प्रिंसिपल। ये सारे जो चीज़ें हैं ये हमारे नॉर्मल लाइफ से बाहर है, नॉर्मली ये सारी चीज़ें नहीं होती है। जो सारी चीज़ें normally day to day life में नहीं होती है, नॉर्मल प्रिंसिपल से जिनको हम स्टडी नहीं कर पाएंगे, वो हो जाएंगे हमारा एटसेट्रा प्रिंसिपल्स। अब यहाँ पर हम देखते हैं Harold Garfinkel का लास्ट कॉन्सेप्ट, आज के क्लास का लास्ट कॉन्सेप्ट। यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट है ये है colour trouble. Colour trouble basically एक ऐसे है जो Harold Garfinkel ने लिखा था। ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है? कलर, कलर ट्रबल में Harold Garfinkel ने लिखा था victimization of segregated black women travelling on a bus in Virginia. Virginia Virginia में ब्लैक वुमेन्स किस तरीके से बसेस में ट्रेवल करते हैं, वो लोग क्या क्या चीज़ें फेस करते हैं, इसके रिलेटेड उन्होंने इस बुक में लिखा था। यहाँ पर बेसिकली वर्जीनिया में जो लोग हैं ब्लैक और वाइट, ये दो लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी है। यहाँ पर जो ब्लैक लोग हैं उनको खड़े हुए के जाना पड़ता है, वो लोग वाइट लोगों के साथ बैठ नहीं सकते, इसी तरीके का सिचुएशन है। यहाँ पर उन्होंने इसके रिगार्डिंग ही इस बुक में लिखा था कि लोग जो ब्लैक वुमेन है वो किस तरीके से प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन फेस करती है वर्जीनिया के बस में ट्रेवल करते हुए।
अब ये जो कलर ट्रबल ब्लैक वुमेन के ले, ले, लेके जो उन्होंने लिखा था, ये क्यों इम्पोर्टेंट है? ये Ethnomethodology के पर्पस से बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हम Ethnomethodology में क्या स्टडी करते हैं? Ethnomethodology में हम बेसिकली स्टडी करते हैं हमारा कॉमन सेंस रियलिटी। ये जो चीज़ है ये वर्जीनिया का एक कॉमन सेंस रियलिटी है, यानी कि हम बाकी पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड में देख सकते हैं कि ब्लैक वुमेन और व्हाइट वुमेन एक साथ ही ट्रेवल कर रहे हैं, लेकिन उस टाइम पीरियड पे वर्जीनिया में ब्लैक वुमेन और व्हाइट वुमेन के बीच में बहुत ज़्यादा अंतर था। लेकिन जो भी अंतर था उस जगह के हिसाब से वो एक नॉर्म बन गया था, यानी कि वो उनका डे टू डे लाइफ था, वो उनके लिए एक कॉमन सेंस रियलिटी था। यहाँ पर इसी चीज़ को समझाते हुए जो एथनोमेथोडोलॉजिस्ट है वो लोग ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट की बात करते हैं, एटसेट्रा प्रिंसिपल की भी बात करते हैं और स्टेटस डिग्रेडेशन सेरेमनी की भी बात करते हैं, यानी कि किस तरीके का लोगों का जो स्टेटस है वो धीरे धीरे डिग्रेड हो रहा है और ये हमारा कॉमन सेंस रियलिटी किस तरीके से बन रहा है, ये कलर ट्रबल से हम ये सारी चीज़ें भी समझ सकते हैं। इसलिए कलर ट्रबल जो ऐसे है ये Harold Garfinkel का बहुत एक इम्पॉर्टेंट वर्क है जो हमें सोसाइटी के बारे में समझाता है और Ethnomethodology में किस तरीके का चीज़ें हम डिस्क्राइब करेंगे इसको भी हमें अच्छी तरीके से समझाने में मदद करता है। तो आज का क्लास यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। अगर क्लास अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि शेयरिंग is caring. जब आप दोस्तों के साथ चीज़ें शेयर करोगे तभी आपके दोस्तों को पता चलेगा कि आप उनके लिए केयर करते हो। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।